नमस्कार दोस्तों, कैसे हो आप लोग? उम्मीद करता हूं सभी लोग अच्छे होंगे, मज़े में होंगे। तो दोस्तों, मुझे आज ज़्यादा कुछ बात नहीं करूंगा, बस मुझे बहुत सारी चीज़ें ऐसी समझानी है जो कुछ बेवकूफ़ लोग हैं जिनको सवालों का जवाब देना है, जिनको समझाना है कि यहाँ पर क्या होता है और यहाँ पर क्या किया जाता है। चलिए सबसे पहले हम एक एक करके सारी बातों को जानते हैं। सबसे पहली तो बात यह है कि ये कल की वीडियो है जो मैंने कल बनाई थी और ये दिन वाला जो मैच था उसका ड्रीम टीम है। मैंने कल क्लियरली वीडियो के अंदर ये बात बोली थी, मैंने कल क्लियरली वीडियो में ये बताया हुआ था, आपके सामने दिख रहा है। मैंने लिखा था Faf du Plessis, Shubman Gill, Rashid Khan, Virat Kohli, Sudharsan और रजत पाटीदार। इन पांचों में से मैंने बोला था कि मिनिमम 2 मैक्सिमम 3 प्लेयर भी फ्लॉप हो सकते हैं। आपने अब अगर मैं ये बोलता हूं, मैंने यहां तक कि बोला था कि इन सारे प्लेयर्स को एक साथ नहीं रखना है, मैं क्लियर कट ये बात समझा रहा हूं। अब अगर कोई आकर मुझे ये कहता है कि मैंने बोला था फाफ डुप्लेसी फ्लॉप होगा, कहाँ फ्लॉप हुआ? मैंने बोला था विराट कोहली फ्लॉप होगा, कहाँ फ्लॉप हुआ? मैंने बोला था साई सुदर्शन फ्लॉप होगा, कहाँ फ्लॉप हुआ? अब ये पागल बेवकूफ़ लोग, मैं क्या बोलता हूँ समझ में भी आता है और अगर नहीं समझ में आता है तो फैंटेसी खेलना छोड़ दो, तुम्हारे बस की नहीं है भाई। जो आकर कमेंट करते हो ना, जाके और लोगों को भी कमेंट करो, जो लोग तुम्हारे को ये कभी बताएंगे ही नहीं। दावा करता हूं कि ये सारी चीजें कोई तुम्हें नहीं बताएगा। खैर, बाकी उन सारे भाइयों के लिए जो दोस्त मेरी चीज़ों को समझते हैं, ठीक है, और अगर किसी को बुरा लग रहा हो तो उसके लिए भी सॉरी, बट जो सच है सच कड़वा होता है। तो यहाँ पर आप लोगों ने देखा था, मैं हमेशा बोलता हूँ, हर वीडियो में बोलता हूँ कि किन ऐसे 4-5 प्लेयर हैं जिनको हमें एक साथ नहीं रखना है और वो बड़े प्लेयर होते हैं। आपको भी पता है, कल हमेशा बड़े प्लेयर की ही बात करता हूँ। कल मेरा सिर्फ और सिर्फ शुभमन गिल पर मैंने कुछ ज़्यादा भरोसा कर दिया, शुभमन गिल पर मैंने कुछ ज़्यादा भरोसा कर दिया, जिसकी वजह से मेरा अच्छा खासा नुकसान हुआ। नुकसान नहीं हुआ मतलब कि प्रॉफिट में जाता। अगर मैं शुभमन गिल के जगह पे सिर्फ साई सुदर्शन को ही भरोसा करके रहता, सिर्फ सुदर्शन को, तो कल मेरा कम से कम 5000 से लेकर 10 लाख के बीच में मेरी विनिंग होती, ठीक है, क्योंकि मैं उस तरीके से कसा हुआ एकदम टीम बनाया था। खैर, टीम आज भी दूंगा आप लोगों को और ये डेली में दूंगा, क्योंकि मैं अब खुद से डेली इतने टीमों से खेलना शुरू कर रहा हूं। एनीवे, तो ये जो चीजें मैंने बताई थी, मैंने कल आप लोगों को यही मुझे क्लियर करना है कि मैंने एक बोला था डुप्लेसी, शुभमन गिल, राशिद खान, कोहली, सुदर्शन और पाटीदार। अब इसमें से आप देखो कि ड्रीम टीम में आया सुदर्शन, ड्रीम टीम में आया कोहली, ड्रीम टीम में आया डुप्लेसी, लेकिन उसके बाद पाटीदार फ्लॉप हुआ, ठीक है, राशिद खान फ्लॉप हुआ और शुभमन गिल फ्लॉप हुआ। ये 3 प्लेयर दोस्तों फ्लॉप हुए। 10 मैच में से सिर्फ 1 से 2 मैच ऐसा होगा, मैं आपको अभी भी बोल रहा हूं, मैं ये नहीं कह रहा हूं कि मैंने जो बोल दिया वही होगा। 10 में से 2 मैच ऐसा होगा जिसमें ये ट्रिक्स काम नहीं करेगा, लेकिन बाकी सारे मैचेस में काम करेंगे।
इसलिए जब बोलता हूं कि इन सारे प्लेयर को एक साथ नहीं रखना है, मतलब कि नहीं रखना है, ठीक है, इनको रोटेट करना है। क्लियर है? जो दोस्त मुझे समझते हैं मैं उनसे बात कर रहा हूं। अब यहां पर देखिए कि क्या हुआ, ये तीनों आए, बाकी राशिद खान नीचे से आया नहीं आया, शुभमन गिल है नहीं है, पाटीदार है नहीं है, तीन प्लेयर फ्लॉप हुए। उसी तरीके से आज के मैच में क्या सीन बनेगा वो भी मैं आपको एक एक मेन मेन बात जो है, क्योंकि देखिए दोस्तों अभी हो क्या रहा है, ऐसा नहीं है कि आप और हम लोग ही इस बात से परेशान हैं। पूरी आईपीएल के अंदर देखा जाए तो बॉलर्स भी इस बात से हैरान हैं कि आखिर ये चल क्या रहा है यार। जहां पर 230 रन 225 रन के लिए 50 या 49वें ओवर तक जाकर ओडीआई मैचेस के अंदर फॉर्मेट के अंदर इतनी जद्दोजहद करनी पड़ती थी, यहां T20 के फॉर्मेट के अंदर मतलब कि 200 तो लग रहा है कि आम बात है, 200 रन लग रहा है कि आम बात है, ये तो कुछ भी नहीं है। इस तरीके से विकेट्स बनाए गए हैं, बॉलर्स के लिए कोई जगह ही नहीं है इस आईपीएल के अंदर अभी तक जो सिनेरियो देखने को मिला। लेकिन एक चीज जो मैंने नोटिस किया, आप लोगों को भी गौर करना चाहिए कि ये हर हफ्ता एक पैटर्न चेंज हो रहा है। ये जो पिछला हफ्ता गया यानी कि संडे तक कल, तो कंप्लीट बैट्समैन के फेवर में सारी टीमें चली हैं, कंप्लीट खूब रन लगे हैं, बॉलर्स को कोई हेल्प ही नहीं मिला है, ठीक है, मतलब कंप्लीटली बैट्समैन को फेवर होते चला गया। लेकिन मुझे लगता है कि इस हफ्ते से कंप्लीटली बॉलर्स को ही फेवर होने वाला है, जहां तक मुझे थोड़ा सा दिखाई दे रहा है। हो सकता है क्योंकि अभी तक आईपीएल तो कंप्लीटली बैट्समैन के फेवर में गया, तो ऐसा नहीं है। मोहम्मद सिराज के एक भाई ने मुझे एक इंटरव्यू शॉर्ट्स, यूट्यूब शॉर्ट्स मुझे भेजा है, जिसके अंदर ने मोहम्मद सिराज ने ये बात बोली है कि भाई बॉलरों का तो कोई जगह ही नहीं है, सबसे पहले तो ये इंपैक्ट प्लेयर बदलो। तो दोस्तों बहुत सारी चीज़ें चल रही हैं, थोड़ा सा इसीलिए मैं बोल रहा हूं कि आप लोग इत्मीनान से, ज़्यादा उत्सुकता वश मत आप घुस जाओ अंदर कि आपका नुकसान ज़्यादा झेलना पड़े, क्योंकि इस बार का आईपीएल कंप्लीटली बिजनेस हो रहा है, कंप्लीटली बिजनेस है, ठीक है। और ये सारी चीज़ें दोस्तों कोई नहीं बता रहा, मैं बोल रहा हूँ चिक चिक के हमेशा बोलता हूँ कि नुकसान ज़्यादा हो रहा है तो मैक्सिमम 3 टीम से खेलो, ज़्यादा टीम से मत खेलो। फिर भी लोग नहीं सुन रहे, 20-20 टीम घुसेड़ रहे हैं और कह रहे हैं कि मेरा नुकसान हजारों रुपए का हो गया। तो भाई होना तय है, क्योंकि आप बेवकूफ़ी कर रहे हो। चलिए आज के बारे में बात कर लेते हैं। आज का जो सिनेरियो है, देखिए मैंने यहाँ पर क्लियर कट में लिखा हुआ है, ये मैंने स्क्रीनशॉट दिखा दिया आप लोगों को। ऋषभ पंत, आंद्रे रसल, सुनील नारायण और कुलदीप यादव, ये 4 प्लेयर हैं दोस्तों, याद रखिएगा जो मैं बता रहा हूं, ठीक है। इन चारों प्लेयर को एक साथ एक टीम में मत रखिएगा। अगर रखना होगा तो ऐसा सिर्फ एक टीम बनाइएगा जिसके अंदर ये चारों प्लेयर हों, नहीं तो इनमें से कोई एक, याद रखिएगा कोई एक या मैक्सिमम 2 प्लेयर आज फ्लॉप होंगे। क्लियर है, समझ गए। अब इसमें रोटेशन किस तरीके से आप कर सकते हैं। मान लीजिए आपने इन तीनों का एक ग्रुप बनाया, इन तीनों को एक साथ रखा, इनको ऋषभ पंत को ऊपर से ड्रॉप कर दिया, ठीक है। इसके बाद एक ग्रुप बनाइए जिसके अंदर कुलदीप यादव और सुनील नारायण को रखिए, फिर सुनील नारायण आंद्रे रसल को रखिए, कुलदीप यादव और ऋषभ पंत इन दोनों को ड्रॉप कर दीजिए। तो इस तरीके से रोटेशन करना है कि कम से कम दो और कम मैक्सिमम तीन प्लेयर को ही एक साथ लेना है, इन चारों को एक साथ आपको नहीं लेना। क्लियर है। अब बात करते हैं यहां पर ये दो प्लेयर आपको दिखाई दे रहे हैं, ये दो प्लेयर जैसे कल शाहरुख खान मैच के अंदर था, उसी तरीके से ये दो प्लेयर लोगों के जीएल के कॉम्बिनेशन को खराब करेंगे। तो मुझे लगता है कि कहीं ना कहीं इन दोनों प्लेयर को हमें एज ए ट्रम्प प्लेयर, याद रखिएगा, इन दोनों को एज ए ट्रम्प प्लेयर हमें हर हाल में इस्तेमाल करना पड़ेगा। खास तौर से रघुवंशी फर्स्ट बैट में अच्छा खेलता है तो इसको एक दो टीम के अंदर रोटेट कर लीजिएगा, और सेकेंड बैट में रिंकू सिंह अच्छा खेलता है, रिंकू सिंह का सेकेंड इनिंग में रिकॉर्ड अच्छा होता है। मान लो सपोज आंद्रे रसल और Phil Salt captain vice captain बन गया, ठीक है, 15वें ओवर तक, सपोज करो 15वें ओवर तक ये लोग खूब खेले, जैसा कि सब लोग कैप्टन वाइस कैप्टन इन्हीं को बनाकर जाएंगे, मान लेते हैं कि हमने भी बनाया, ठीक है। अब वहां पर लोगों के पास क्या होगा कि या तो दो ही प्लेयर होंगे, या फिर लोग एक काम करेंगे कि वी अय्यर, ठीक है, या श्रेयस अय्यर में से दोनों में से किसी एक को रखेंगे टीम के अंदर। क्या हो कि अगर एक विकेट भी गिरता है 16वें ओवर तक तो सीधा रिंकू सिंह को वहां पर भेज दिया जाए, जैसा शाहरुख खान को कल 3 नंबर 4 नंबर पे भेजा गया, उसी तरीके से रिंकू सिंह को भेजा जाए। और मुझे लगता है कि आज कोलकाता की टीम कुछ ना कुछ गड़बड़ करेगी। क्लियर है। तो ये दो प्लेयर आज के मैच में ट्रम्प प्लेयर होने वाले हैं। इसके बाद ये तीन प्लेयर जो आपको दिखाई दे रहे हैं, दुष्मंता चमीरा, विलियम्स एंड हर्षित राणा, इन लोगों पर नजर जरूर रखिएगा आज के मैच में, क्योंकि ये दोनों आज तीनों में से कोई दो या कम से कम एक प्लेयर तो कंफर्म है कि तबाही लेके आ सकता है, ठीक है। तो इन लोगों के ऊपर थोड़ा सा नजर रखिएगा, नजर बना के रखना जरूरी है। मैं ये नहीं कह रहा हूं कि तीनों चलेंगे ही चलेंगे, रोटेशन कीजिएगा, इन तीनों में से कोई एक अच्छा कर सकता है, क्योंकि बॉलर्स हो सकता है कि आज 17-18 विकेट भी गिर जाए, 16 विकेट भी गिर जाए। बहुत लोग ये उम्मीद नहीं करेंगे, बहुत लोग सोचेंगे कि बिल्कुल वन साइडेड मैच होगा, हो सकता है दिल्ली हारेगी, ठीक है, तो कोलकाता के फेवर में जाएंगे, तो ऐसा नहीं होने वाला है। अगर विकेट्स गिरेंगे तो दोनों साइड से गिरेंगे, नहीं तो जैसे यूजुअली आईपीएल चले जा रहा है वैसे ही चलता जाएगा, ठीक है। तो ये सिनारियो है, अब आपने देख लिया, चलिए आगे बढ़ते हैं। अब आपके सामने एक स्क्रीनशॉट और आया, और ये स्क्रीनशॉट क्या कहता है, ये देखिए, Rishabh Pant, P Salt, T Stubbs, J Fraser McGurk, Sunil Narine, Andre Russell, Khaleel Ahmed और आर सलाम।
ये 4 और 4 8 प्लेयर हैं। 90% लोगों के टीम में, 90% लोगों के टीम में इनमें से 6 प्लेयर हर हाल में होंगे, इनमें से 6 प्लेयर हर हाल में होंगे। और मुझे लगता है कि आज के मैच में इनमें से 4 प्लेयर तो जरूरी है कि 4 प्लेयर आएंगे, मैक्सिमम 4, मिनिमम 4 और मैक्सिमम 6 प्लेयर ही ज्यादा से ज्यादा आज के आएंगे। ये सारे प्लेयर सबके टीम में नहीं दिखाई देंगे। हो सकता है कि आज के मैच में ऋषभ पंत पहले नंबर पे फ्लॉप खिलाड़ी होंगे, दूसरे नंबर पे आर सलाम मुझे लगता है आज के मैच में बैक टू बैक 2-2 3-3 विकेट लेके जा रहा है। टी स्टब्स आज के मैच में फ्लॉप हो सकते हैं। जे फ्रेजर मैकगर्क बहुत हार्ड हिटिंग बैट्समैन है। अब दोस्तों क्या है रीजन इन लोगों के ऊपर मुझे नजर रखने की, इन लोगों के बारे में आपको बताने की, समझने की कोशिश कीजिएगा। इन सबके सिलेक्शन परसेंट दोस्तों बहुत हाई है, ठीक है, बहुत हाई है। यहां से लेके यहां तक ये जो 6 प्लेयर आपको दिख रहे हैं ना, ये 6 प्लेयर सबके टीम में दिखाई देने वाले हैं, सबके टीम में कम से कम ये 6 तो जरूर हैं। और यही लोग आज लोगों के ग्रैंड लीग हरवाएंगे, लोगों के स्मॉल लीग हरवाएंगे। लेकिन अगर सेम टू सेम पैटर्न अगर चेंज हुआ तो मैं सिर्फ इतना कहना चाहता हूं कि आप लोग इन सबको एक साथ याद रखिएगा, इन सबको एक साथ एक टीम में सिर्फ 1 से 2 टीम ही बनाइएगा, सिर्फ 1 से 2 टीम ही बनाइएगा जब इन 6 के 6 प्लेयर को एक साथ रखिएगा, नहीं तो नहीं। वैसे भी मैंने आपको बता दिया, कुलदीप यादव, आंद्रे रसल, सुनील नारायण और पी साल्ट, ये सॉरी ऋषभ पंत, ये प्लेयर ऐसे हैं जो कि इनमें से कोई एक या कोई 2 प्लेयर फ्लॉप होंगे। बाकी ये जो है ये टोटल फ्लॉप लिस्ट है, ठीक है, समझ गए। ये टोटल फ्लॉप लिस्ट है आज के मैच का। इनमें से मिनिमम 4 मैक्सिमम 6 प्लेयर को ही एक साथ रखिएगा, ज्यादा नहीं। स्कोरिंग पैटर्न की अगर बात कर लेते हैं इस ग्राउंड पर जो अभी तक देखने को मिला है, तो उसके अकॉर्डिंग देखिए केकेआर ने 3 बार इस ग्राउंड पर फर्स्ट मैच खेला, तीनों बार देखिए दोस्तों 223 पर 6, 222 पर 6, 261 पे 6, यानी कि 6-6 विकेट का रेशियो है। और मतलब कि क्या ही हो रहा है, 200-200 का रन बन रहा है। हालांकि इस ग्राउंड पे अभी 179 भी बने हुए हैं, 179 भी है, 161 भी बना हुआ है, ठीक है। 200 का आंकड़ा ज्यादा है, तो मैं ये नहीं कह रहा हूं कि 200 रन नहीं लगेंगे, रन लग सकते हैं। बैट्समैन बहुत सारे हार्ड हिटर बैट्समैन हैं। अगर स्पिनर्स की बात करें तो देखिए स्पिनर्स फर्स्ट इनिंग में थोड़ा सा कम इंपैक्ट है, लेकिन सेकेंड इनिंग में कई बार ऐसा है कि 4-4 विकेट, 3-3 विकेट, देखिए 4 विकेट 8 विकेट भी गए हुआ है, 0 विकेट भी है, ठीक है। लेकिन सेकेंड इनिंग में थोड़ा सा इंपैक्ट स्पिनर डालेंगे, ठीक है। और फास्टर बॉलर की अगर बात करें तो आप देख रहे हैं यहाँ पर दोनों ही इनिंग से मिला के, अब देखिए ऐसा नहीं है कि विकेट्स नहीं गिरता है, समझिएगा ध्यान से, 4 3 7, 7 और 1 8 और 8 16 विकेट भी गिरे हुए हैं इस ग्राउंड पे। 4 और 7 11 विकेट, 4 और 8 12 विकेट, 7 और 3 10 विकेट, 7 और 4 11 विकेट, 6 और 7 13 विकेट। यानी कि थोड़ा सा रेशियो हम ध्यान से देखें तो ऐसा नहीं है कि विकेट्स नहीं गिर रहा है, 8 से 11 विकेट तो हर हाल में गिर रहे हैं। हो सकता है आज के मैच में 16 से 18 विकेट भी गिर जाए, ऐसा हो सकता है, बट 8 से 11 विकेट गिर सकता है, कंफर्म है। फास्ट बॉलर्स की ज़्यादा हेल्प फर्स्ट इनिंग में थोड़ा सा दिखाई दे रहा है, कंसिस्टेंसी है फास्ट बॉलर्स की फर्स्ट इनिंग में, और सेकेंड इनिंग में दोनों का बराबर बराबर हिस्सेदारी हो सकता है। फास्टर को 60%, स्पिनर्स को 40% हेल्प है, ठीक है। चेज ऐसा नहीं है कि चेज नहीं हो रहा है, चेज भी हो रहा है। लास्ट में सिर्फ चेज नहीं हुआ था, लेकिन उसके पहले ये देखिए पंजाब किंग्स ने 262 रन बनाकर मैच चेज किया था, तो यहाँ पर चेजिंग भी हो रहा है, सेकेंड इनिंग में भी उतने ही बैटिंग हो रही है। अगर समझा जाए पेस वर्सेस स्पिन की, तो यहाँ पर 5 मैचेज हुए जिसमें से 122 ओवर पेसर्स ने डाले हैं और 40 विकेट लिया है, और वहीं पर 5 मैच में जो 71 ओवर जो है वो स्पिनर्स ने डाले हैं और 16 विकेट लिए हैं, ठीक है। तो फास्टर्स को थोड़ा सा ज्यादा हेल्प मिल रहा है स्पिनर्स के मुकाबले। अब आइए थोड़ा सा आगे बात कर लेते हैं, इस पार्ट को छोड़ दीजिए, कोई मतलब नहीं बनता। फर्स्ट इनिंग के जो बैटिंग ऑर्डर है, यहां पर हम सबसे पहले देखिए पैटर्न को समझना जरूरी होता है, और पैटर्न क्या कहता है वो हम देखते हैं कि पिछले 5 मैच का पैटर्न देखते हैं, ठीक है। ये जो है ये पिछला 5 मैच है, इसके आगे जो है ये पिछला 5 मैच है, उसका पैटर्न देखें। एक ओपनर यहां पर अच्छा चला, देख रहे हैं, सिर्फ ये जो लास्ट मैच हुआ है यहां पर दोनों ओपनर चले, नहीं तो आप एक पैटर्न तो देख रहे हैं ना कि कोई एक ओपनर जल्दी आउट होके जा रहा है। पिछला मैच में भी ऐसा नहीं था, वहां पर भी ये लोग फ्लॉप हो गए थे। सुनील नारायण, पी साल्ट, इन सबके विकेट 16 रन पे और 20 रन पे गिर रहे थे। कैच ड्रॉप किया इन्होंने, वरना ये पॉइंट भी यहां पर यही चीजें दर्शाता। तो ऐसा नहीं है यहां पर कोई एक ओपनर फ्लॉप होकर जाएगा। 3 नंबर का खिलाड़ी एक बार 30 और एक बार 39 रन बनाया। 40 नंबर का खिलाड़ी का कुछ खास रिकॉर्ड नहीं आ रहा है। 5 नंबर का खिलाड़ी भी कुछ खास रिकॉर्ड नहीं है। अब जो दिखाई दे रहा है 6 नंबर का खिलाड़ी आपको एवरेज परफॉर्मेंस देके जाएगा, ठीक है। तो देखिए अगर हम थोड़ा सा रेशियो समझते हैं, तो दोनों ही तरफ से ध्यान से देखा जाए तो हर मैच में कम से कम 3 बैट्समैन हमें हर हाल में दिखाई दे रहे हैं, कम से कम 3 बैट्समैन, ठीक है। ये देख रहे हैं, कम से कम 3 बैट्समैन हमें हर हाल में दिखाई दे रहे हैं और वही 3 बैट्समैन पर हमें फोकस करना है। वो भी कैसे होगा, क्या होगा, मैं आपको आगे बताऊंगा। इसके बाद बात करते हैं फर्स्ट इनिंग की जो बॉलिंग ऑर्डर है वो क्या है, किस तरीके से है। तो यहां पर देखिए पिछले 5 मैच का रिजल्ट देख लेते हैं, ठीक है।
5 मैच ये है। इसके पहले अब देखिए पहला मैच हुआ, एक 3 विकेट लिया लेफ्ट आर्म पेसर्स। अब देखिए लेफ्ट आर्म पेसर्स का क्या रिकॉर्ड है, तो कंटिन्यू लेफ्ट आर्म पेसर्स को विकेट मिला है, देख रहे हैं, कंटिन्यू लेफ्ट आर्म पेसर्स को विकेट मिल रहा है, 3 wicket 3 wicket 2 wicket 2 wicket. सिर्फ एक बार ऐसा हुआ है कि लेफ्ट आर्म पेसर्स को सिर्फ एक विकेट मिला है, वरना कंटिन्यू विकेट्स मिले हुए हैं। इसके बाद right arm fast medium bowler की बात करते हैं, तो एक right arm fast medium bowler ऐसा है जिसे विकेट नहीं मिला, नहीं तो 2 wicket 2 wicket 2 wicket 2 wicket 1 1 wicket. तो कहीं ना कहीं ये दिखाई दे रहा है कि लेफ्ट आर्म पेसर्स और राइट आर्म पेसर्स की यहाँ पे अच्छी हेल्प हो रही है। लेग स्पिनर की बात करते हैं, फर्स्ट इनिंग में आप देखिए ऐसा नहीं है कि विकेट्स नहीं मिलता है, गिरता है, लेकिन ड्रीम टीम में नहीं आ पाते, क्योंकि बैटिंग इतनी दमदार हो रही है कि कोई अगर 30 रन भी बना देता है, 25 रन भी बना देता है, तो उसमें 2-3 छक्के शामिल होते हैं, जिसके वजह से इस जो बॉलर्स है वो ड्रीम टीम में नहीं आते। बट विकेट दोस्तों वही पैटर्न चल रहा है, विकेट्स गिर रहे हैं, ठीक है। तो left arm pacers right arm pacers हमारे लिए जरूरी है। पहले मैच से 2 बॉलर निकल के आए, दूसरे मैच से कम से कम एक बॉलर, यहां पर भी 2 बॉलर, यहां पर भी 2 बॉलर, यहां पर भी 2 बॉलर हर हाल में ही आएंगे। वहां पर भी भले ये इसमें से कोई अगर किसी ने बोल्ड भी कर दिया होगा तो 37 पॉइंट तो फिक्स है। तो यहां पर कम से कम हमें एक चीज तो नोटिस करना है कि हमें क्या कॉम्बिनेशन रखना है, एक लेफ्ट आर्म फास्टर, एक राइट आर्म फास्ट बॉलर, ठीक है, ये दोनों को हमें हर हाल में रखना है। तीसरा कॉम्बिनेशन हमें लेग स्पिनर, ठीक है, से हमें थोड़ा सा रोटेशन में डालना होगा। लेग स्पिनर को ये 2 right arm medium fast bowler से रोटेट कर लीजिएगा। तो यहां पर ये एक पैटर्न बनेगा फर्स्ट इनिंग का बॉलिंग ऑर्डर। सेकेंड इनिंग की बैटिंग ऑर्डर की बात करें तो यहां पर 5 मैच से देखते हैं, ठीक है, इससे 5 मैच से देखते हैं। देखिए यहां पर दोनों ओपनर चले, यहां पर एक ओपनर, यहां पर एक, यहां पर दोनों, यानी कि ओपनिंग जोड़ी तो चल रही है, ठीक है। यहां पर ध्यान से देखा जाए 55 3 नंबर के खिलाड़ी ने बनाया, 4 नंबर का खिलाड़ी यहां पर एवरेज बहुत अच्छा परफॉर्मेंस करके जा रहा है, देख रहे हैं 4 नंबर का खिलाड़ी ओवरऑल यहां भी ठीक ठाक परफॉर्मेंस करके जा रहा है। 3 नंबर का खिलाड़ी भी ठीक है, बट ओवरऑल थोड़ा सा कम चांसेस दिखाई दे रहा है। लेकिन दोनों ओपनर में से या तो दोनों ओपनर चलेंगे या दोनों में से कोई एक अच्छा परफॉर्मेंस दे रहा है। ये यहाँ का हिस्ट्री है सेकेंड इनिंग का। अब एक और चीज है जो मुझे आप लोगों को दिखाना था, मैं थोड़ा सा पहले आ जाता हूं फर्स्ट बैटिंग ऑर्डर पे। देखिए दोस्तों, समझिएगा जो मैं आपको बता रहा हूं। ऐसा भी है कि यहां पर देखिए दोनों 2 विकेट जल्दी गिरे, यहां पर भी 2 विकेट जल्दी गिरे, यहां पर भी 2 विकेट जल्दी गिरे, यहां पर भी गिरे हैं, यहां पर भी गिरे हैं। देखिएगा, समझिएगा जो मैं आपको समझा रहा हूं, ठीक है। आप देख रहे हैं कि 2 ओवर गिरने वाला जो जनसंख्या है ऐसा नहीं है कि विकेट्स नहीं गिर रहे हैं, गिर रहे हैं, देख रहे हैं 2-2 विकेट। अगर किसी ने 57 रन बनाया है, ठीक है, तो 3 रन वाला ऐसा नहीं है कि ये डेथ ओवर में इसका विकेट गिरा होगा, पावर प्ले में ही विकेट्स गिर रहे हैं। आप देख रहे हैं रेशियो क्या कहता है, विकेट्स गिर रहे हैं। तो ऐसा भी हो सकता है कि 2-3 विकेट जो है वो जल्दी जल्दी गिर जाए, ठीक है, 2-3 विकेट जो है वो जल्दी जल्दी गिर जाए, जो हमें सिचुएशन दिखाई दे रहा है। यही चीज समझाना था, क्योंकि देखिए कुछ पैटर्न होते हैं जिसको हमें थोड़ा सा नजर रखनी है। सेकेंड इनिंग की भी वही सिचुएशन हम दिखा रहे हैं। ये देखिए, देख रहे हैं विकेट्स ऐसा नहीं है कि नहीं गिरे हैं, विकेट्स जल्दी जल्दी भी गिरे हुए हैं। ये देखिए, देख रहे हैं स्टार्टिंग के विकेट भी जल्दी जल्दी गिरे हैं। तो थोड़ा सा सिनारियो आज अलग हो सकता है, सबकी ग्रैंड लीग की वोट लगेगी। मैं टीम बनाकर भेजूंगा जरूर कॉम्बिनेशन के साथ आप लोगों को। सेकेंड इनिंग में क्या रेशियो है? सेकेंड इनिंग में अगर लेफ्ट आर्म पेसर्स की बात करें तो थोड़ा सा इंपैक्ट कम नजर आ रहा है, ठीक है, 2 बार 2 विकेट है, बाकी 1-1 विकेट या 3 बार विकेट्स नहीं भी मिले हैं लेफ्ट आर्म पेसर्स को सेकेंड इनिंग में। Right arm fast medium bowler की बात कर लेते हैं, ठीक है, तो यहाँ पे देखिए विकेट नहीं मिला, यहाँ नहीं मिला, यहाँ नहीं मिला, नहीं तो 3 wicket, 2 wicket, 2 wicket, 2 wicket, 1 wicket, 1 wicket, यानी कि 10 मैच में से सिर्फ 3 मैच में विकेट नहीं मिले हैं, 7 मैच में विकेट मिला है right arm fast medium bowler को सेकेंड इनिंग में। तो विकेट गिरेगा, हर हाल में गिरेगा। दूसरा right arm medium fast bowler भी विकेट लेके जाएगा, ऐसा नहीं है कि विकेट नहीं मिल रहा, इससे भी मिल रहा है। देख रहे हैं एक विकेट तो कंफर्म है। अब देखिए लेग स्पिनर की बात करते हैं, ये देखिए लेग स्पिनर को wicket, 4 wicket, 2 wicket, 2 wicket, 1 wicket, 2 wicket, 1 wicket, यानी कि 2-2 विकेट भी मिले हैं, सिर्फ 2 बार विकेट नहीं मिला और 2 बार 1-1 विकेट मिला है, नहीं तो विकेट्स मिले हैं। लेग स्पिनर को भी विकेट मिला है। अब बात कर लेते हैं राइट आर्म ऑफ ब्रेक की, और ये ऑफ ब्रेक तो खास तौर से सुनील नारायण है। देख रहे हैं 2 wicket, 2 wicket, 1 wicket, 1 wicket, 2 wicket, 2 wicket, 1 wicket, हर हाल में विकेट मिल रहा है। इसीलिए हमें थोड़ा सा फोकस कहां करना है कि एक right arm fast medium bowler हमें रखना है, दूसरा राइट आर्म ऑफ ब्रेक, तीसरा लेफ्ट आर्म फास्ट मीडियम या फिर लेग ब्रेक, ठीक है, इनमें से रोटेशन में डालना है। याद रखिएगा right arm fast medium bowler जरूरी है, राइट आर्म ऑफ ब्रेक, इन तीनों में से रोटेट मार लीजिए, दोनों छोड़िए, एक को फिक्स कीजिए, बाकी इन तीनों को रोटेट कीजिए, यहां से आपको पॉइंट्स मिलेंगे। अब आइए थोड़ा सा बात कर लेते हैं दिल्ली कैपिटल्स के बैट्समैन के हेड टू हेड का रिकॉर्ड किसका है। पृथ्वी शॉ खेलेंगे तो देख लीजिएगा, वैसे फ्लॉप गए हैं, सिर्फ एक बार 51 रन है। ऋषभ पंत की बात कर लेते हैं, एक बार 39, 27, 55, दो बार ये आउट भी जल्दी जल्दी हुए हैं 6 और उस पर। इसके बाद डेविड वार्नर का रिकॉर्ड 61, 42 और 57 है, एक बार 18 पे आउट हुए हैं। और अक्षर पटेल की बात कर लेते हैं, 22, 24, 19, 0, 4, 0, कुछ खास नहीं है। टी स्टब्स एक बार खेले हैं लास्ट मैच में तो 54 रन बनाकर गए थे। दिल्ली कैपिटल्स के बॉलर्स की बात कर लेते हैं। सबसे पहले बात कर लेते हैं कि वो कौन है जिनको कंटिन्यू विकेट मिल रहा है। उसमें से पहले नंबर पे थे Nortje, 1 wicket, 2 wicket, 2 wicket, 3 wicket, continue wicket मिला हुआ है। कुलदीप यादव 4, 4, 2, कहीं ना कहीं कोलकाता के अगेंस्ट इनको अच्छा विकेट्स मिल रहा है, आपके सामने दिखाई दे रहा है। अक्षर पटेल को आप देख रहे हैं सिर्फ 6 मैच में 3 विकेट मिला हुआ है, तो कुछ खास इंपैक्ट नहीं डाल रहे हैं। ईशांत शर्मा 2 मैच खेले हैं, दोनों ही मैच में 2-2 विकेट मिला हुआ है। बाकियों का बस ऐसे ही मिला जुला है। आर सलाम एक बार खेले थे, 3 ओवर में विकेट नहीं मिले थे। तो यहां से जो इंपॉर्टेंट प्लेयर निकल रहे हैं दिल्ली की तरफ से बॉलर्स, ए नोरकिया और कुलदीप यादव, ये दोनों इंपॉर्टेंट हो सकते हैं। अगर नोरकिया खेलेंगे तो जरूर रखिएगा, कुलदीप यादव भी इंपैक्ट अपना डाल सकते हैं। केकेआर के बैट्समैन की बात कर लेते हैं हेड टू हेड में। यहां पर अगर थोड़ा सा ध्यान से देखा जाए तो वेंकटेश अय्यर की बात करते हैं, एक बार 55, बाकी के टाइम पर फ्लॉप हुए हैं। श्रेयस अय्यर 54, 42, लास्ट मैच में 18 रन बनाए थे, फ्लॉप थे। सुनील नारायण 21, 0, लास्ट मैच में 85। चूंकि इस साल ये फॉर्म में है तो रिकॉर्ड बिल्कुल अलग होगा। आंद्रे रसल की बात कर लेते हैं, 24, 38 और 41, सिर्फ एक बार 0 पे आउट हुआ ये खिलाड़ी, तो रसल का थोड़ा सा रिकॉर्ड हेड टू हेड में भी बढ़िया है। रिंकू सिंह 23, 26, 6 भी है और रघुवंशी एक बार खेला है और 54 रन बनाया है हेड टू हेड में दिल्ली के अगेंस्ट। तो यहां से जो खिलाड़ी इंपॉर्टेंट होंगे वो होंगे आंद्रे रसल, सुनील नरेन और एक खिलाड़ी हो सकता है रिंकू सिंह या रघुवंशी। और मैंने आपको ट्रम्प प्लेयर इनको बता दिया है। केकेआर के बॉलर्स की बात कर लेते हैं हेड टू हेड, ठीक है। वरुण चक्रवर्ती सिर्फ एक बार ऐसा हुआ है जब इस वरुण चक्रवर्ती को विकेट नहीं मिला है दिल्ली के अगेंस्ट, नहीं तो 2 विकेट, 1 विकेट, 2 विकेट, 3 विकेट भी लेकर गए हुए हैं। सुनील नारायण 2 बार विकेट नहीं मिला, बाकी के टाइम पे कंटिन्यू विकेट मिला हुआ है। आंद्रे रसल की बात कर लेते हैं, हालांकि ओवर ज्यादा नहीं करते, 2 बार एक एक ओवर डाला था, विकेट नहीं मिला, बाकी के 2 ओवर डाला है तो 1 विकेट जरूर मिला है। वैभव अरोड़ा एक बार खेले, 4 ओवर में 3 विकेट, और इसके बाद हर्षित राणा एक बार खेले हैं, 3 ओवर में 1 विकेट है। मिचेल स्टार्क अगर खेलेंगे तो रखिएगा, खासतौर से फर्स्ट इनिंग में 3 ओवर में 2 विकेट का रेशियो है। गेमसिस 11 पर जो लोग नहीं खेल रहे हैं जाइए खेलिए, फ्री एंट्री है, 50,000 रुपए का फ्री गिव अवे है। बहुत सारे लोग अच्छा खासा पैसा जीत रहे हैं, बहुत सारे लोग, समझ रहे हैं। यहाँ पर बिल्कुल फ्री एंट्री है, कोई पैसे नहीं देना है दोस्त। जाइए डाउनलोड कीजिए, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया हुआ है, और जब लिंक डाउनलोड कर लीजिएगा तो ग्रैंड 11 GRAND11 grand 11 डालिएगा रेफरल कोड, तो आपको एक्स्ट्रा बोनस मिलेगा। और उस बोनस का इस्तेमाल आप नेक्स्ट अगर आपको वहीं पर खेलना होगा, ठीक है, तो आपके सामने 20 लाख रुपए का प्राइस पूल की यहां पर ग्रैंड मेगा लीग है, जिसके अंदर फर्स्ट रैंक वाले को लगभग 3 लाख रुपए का फर्स्ट प्राइज है। सबसे मजे की बात यह है दोस्तों कि जहां पर dream11 के अंदर आपको 1.5-1.5 करोड़ और 10-10 लाख 54 लाख लोगों दिखाई दे रहे हैं, यहां पर आपको सिर्फ और सिर्फ 35,000 लोग ही दिखाई देंगे। और 35,000 लोगों में 1 से 100 रैंक लेकर आना बहुत ईजी है, इसलिए यहां पर जाकर खेलकर देखिए। सबसे पहले फ्री एंट्री ज्वाइन कीजिए, कोई पैसा नहीं लग रहा है। अगर आप नंबर 1 पोजीशन पे आते हैं फ्री एंट्री के अंदर तो 25,000 रुपये, 25 के 25,000 रुपये फर्स्ट प्राइज है।
फ्री गिव अवे में, तो जाइए फटाफट ज्वाइन कीजिए। अब बात कर लेते हैं पॉसिबल प्लेइंग 11 की। फिल साल्ट और सुनील नारायण ये दोनों ओपनिंग करने आएंगे। ए रघुवंशी 3 नंबर पे, श्रेयस अय्यर है, वेंकटेश अय्यर है, रिंकू सिंह, आंद्रे रसल, रमनदीप सिंह, अनुकूल रॉय, दुष्मंता चमीरा, वरुण चक्रवर्ती, हर्षित राणा। ठीक है, ये प्लेयर है। इंपैक्ट वाला कुछ चेंजेज होगा तो मैं आपको बता दूंगा। दिल्ली कैपिटल की तरफ से फ्रेजर मैकगर्क है, Abhishek Porel, Shai Hope, Rishabh Pant, T Stubbs, Kushagra, Axar Patel, Kuldeep Yadav, Mukesh Kumar, Lizaad Williams, Khaleel Ahmed और रासिक सलाम। ये आपको दिल्ली कैपिटल्स की तरफ से प्लेयर दिखाई देने वाले हैं। अब थोड़ा सा हम लोग समझते हैं यहाँ पर कि क्या सिनारियो जो है वो बनते हुए दिखाई दे रहा है। ठीक है, देखिए सारा का सारा दारोमदार पी साल्ट और सुनील नारायण के है ऊपर केकेआर के तरफ से, और दिल्ली कैपिटल्स की तरफ से J McGurk, Rishabh Pant, T Stubbs. ठीक है, ये 3 प्लेयर इधर से जो हैं बिल्कुल इनके ऊपर बहुत सारे लोगों की नजर है। और यहां से भी आपके सामने आंद्रे रसल भी हैं, इसके बाद आपके श्रेयस अय्यर भी हैं। ठीक है, इनके ऊपर सारे लोगों की नजर है। बट दोस्तों आज कुछ तो गड़बड़ होगा, बिल्कुल सेम टीम नहीं जाएगी, समझिएगा। और क्या होगा कैसे होगा वो मैं आपको बाद में पक्का समझाऊंगा और बताऊंगा, और अभी टीम भी बनाकर दिखाऊंगा। ठीक है, ये पॉसिबल प्लेइंग 11 है आपके सामने। अब बात कर लेते हैं बॉलिंग ऑर्डर से। तो देखिए कोलकाता के साइड से दुष्मंता चमीरा 1 से 3 ओवर पहला पावर प्ले में डालेंगे। हर्षित राणा है दूसरा ओवर, अनुकूल रॉय डाल सकता है, और अनुकूल रॉय पर नजर रखिएगा आज के मैच में, याद रखिएगा दोस्तों, अनुकूल रॉय बहुत सारे लोग छोड़कर जाएंगे, स्लो लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स है, कहीं पता चले कि इसी ने कुछ गड़बड़ कर दिया 2 विकेट लेकर, तो नजर जरूर रखिएगा अनुकूल रॉय के ऊपर। सुनील नारायण पांचवा ओवर। इसके बाद डेथ ओवर्स की बात कर लेते हैं। ठीक है, डेथ ओवर्स में हर्षित राणा 16 से 18वां, 20वां ओवर जो है आपको आंद्रे रसल या फिर हर्षित राणा डाल सकते हैं। वैभव अरोड़ा जो है 18वां ओवर, दुष्मंता चमीरा 17 से 19 ओवर डालेंगे। ये डेथ ओवर्स के हैं कोलकाता के साइड से। दिल्ली के साइड से देखा जाए खलील अहमद पावर प्ले में ही 1 से 3 ओवर कराकर जाएंगे। लिजार्ड विलियम दूसरा और चौथा, रासिक सलाम पांचवा और मुकेश कुमार छठा ओवर कराते हैं। डेथ ओवर्स की बात कर लेते हैं, मुकेश कुमार 18 और 20वां ओवर जो है मुकेश कुमार कराएंगे। लिजार्ड विलियम्स 17, कुलदीप यादव 16 और रासिक सलाम जो है वो 19वां ओवर डालता है। ठीक है, ये दिल्ली के साइड से है। कोलकाता के प्लेयर्स जो वेन्यू पे जिनके रिकॉर्ड अच्छे हैं, पी साल्ट की बात करते हैं, 4 इनिंग में 34 का एवरेज है, 187 रन है। सुनील नारायण 32 इनिंग में 557 रन, 19 का एवरेज है। इसके बाद हालांकि 32 इनिंग में है इसलिए क्योंकि ये पहले के रिकॉर्ड थे जब ये जल्दी जल्दी फ्लॉप हो जाता था, ठीक है, लेकिन ये इस साल थोड़ा सा अच्छा खेल रहा है तो रिकॉर्ड इसका एवरेज अच्छा है। रघुवंशी की बात करते हैं, 3 इनिंग में मात्र 19 का एवरेज है। श्रेयस अय्यर 10 इनिंग में 21 का एवरेज है। वेंकटेश अय्यर का 12 इनिंग में 18 का एवरेज है। रिंकू सिंह का 15 इनिंग में 48 का एवरेज है। देख रहे हैं, 15 इनिंग में 48 का एवरेज है। वेन्यू पे इसका रिकॉर्ड बहुत बढ़िया है। आंद्रे रसल का 36 का एवरेज है।
और रमनदीप सिंह का तो 33 का है, 4 मैच में 66 रन, तो कुछ खास नहीं है। अब विकेट्स की बात कर लेते हैं। वेन्यू पे बॉलर्स की बात करते हैं तो सुनील नारायण 57 मैच में 66 विकेट, आंद्रे रसल 39 मैच में 27 विकेट, दुष्मंता चमीरा 2 मैच खेले हैं, अभी तक विकेट नहीं मिला है। वरुण चक्रवर्ती 13 मैच में 16 विकेट है इस ग्राउंड पर, और हर्षित राणा का 5 में 4 है। अनुकूल रॉय का 2 इनिंग में कोई विकेट अभी तक नहीं मिला है। अब बात करते हैं हेड टू हेड, कोलकाता के प्लेयर्स हेड टू हेड का रिकॉर्ड कैसा है। पी साल्ट एक मैच खेले 18 पर आउट हुए थे, 18 का एवरेज है। सुनील नारायण 14 मैच में 18 का एवरेज है। रघुवंशी एक मैच में 54 का है। श्रेयस अय्यर 3 मैच में 38 का एवरेज है। वेंकटेश अय्यर 6 मैच में 20 का एवरेज है और रिंकू सिंह का 3 मैच में 18 का है। आंद्रे रसल का 12 मैच में 38 का एवरेज है। तो आंद्रे रसल दोनों ही साइड से अच्छे परफॉर्मेंस दिखाई करते हुए दिखाई दे रहे हैं। इसके बाद विकेट्स की बात करें तो 22 मैच में 23 विकेट सुनील नारायण का हेड टू हेड में, आंद्रे रसल का 13 मैच में 15 विकेट है हेड टू हेड में, थोड़ा सा ज्यादा है सुनील नारायण से तो ज्यादा ही है। दुष्मंता चमीरा एक मैच में 1 विकेट, वरुण चक्रवर्ती 8 मैच में 14 विकेट। तो ये दो प्लेयर दोस्तों हमेशा अच्छा दिखाई देते रहे, आंद्रे रसल और वरुण चक्रवर्ती। और अनुकूल रॉय एक मैच में 2 विकेट लेकर गया हुआ है हेड टू हेड में। कोलकाता के प्लेयर का स्टेट्स क्या है, फर्स्ट इनिंग और सेकंड इनिंग की बात कर लेते हैं। तो यहाँ पर ये बाकी के रिकॉर्ड है, आप देख लीजिएगा किसने किस तरीके से यहाँ पर रन बनाए हुए हैं। मैं सीधा आप लोगों को सीधा फर्स्ट इनिंग सेकंड इनिंग के एवरेज दिखा रहा हूं। देखिए पी साल्ट फर्स्ट इनिंग में 22 का एवरेज है, सेकंड इनिंग में 44 का एवरेज है। सुनील नारायण का 18 का एवरेज है, 17 का एवरेज है। 97 विकेट फर्स्ट इनिंग में, 76 विकेट जो है वो सेकंड इनिंग में है। वैसे भी सुनील नारायण फर्स्ट इनिंग में ज्यादा विकेट लेकर चला जाता है। रघुवंशी फर्स्ट इनिंग में 28 का एवरेज है और श्रेयस अय्यर का 31 और 34 दोनों इनिंग में लगभग बराबर है। वेंकटेश अय्यर का 30 का एवरेज है सेकंड इनिंग में, फर्स्ट इनिंग में 24 का एवरेज है। वेंकटेश अय्यर सेकंड इनिंग में वैसे भी अच्छा खेलता है। अब देखिए रिंकू सिंह फर्स्ट इनिंग में 23, सेकंड इनिंग में 58 का एवरेज है, मैंने आपको बताया। आंद्रे रसल फर्स्ट इनिंग में 36 का एवरेज है और 65 विकेट है, सेकंड इनिंग में 27 का एवरेज है और 40 विकेट है। रमनदीप सिंह सेकंड इनिंग में अच्छा खेल के जाता है। दुष्मंता चमीरा फर्स्ट इनिंग में 2 विकेट, सेकंड इनिंग में 7 विकेट। वरुण चक्रवर्ती फर्स्ट इनिंग में 28 विकेट, सेकंड इनिंग में 42 विकेट। देख रहे हैं 42 विकेट का रेशियो है। हर्षित राणा सेकंड इनिंग में 10 विकेट और अनुकूल रॉय का सेकंड इनिंग में 4 विकेट है। तो ये कुछ है जिनका फर्स्ट इनिंग और सेकंड इनिंग का मैंने एवरेज आप लोगों को दे दिया, और ये जरूरी भी है जानना दोस्तों कि किस कंडीशन में किसे हम लोग रख सकते हैं। आगे बढ़ते हैं, दिल्ली के प्लेयर्स वेन्यू पे कैसा रिकॉर्ड रखते हैं। मैकगर्क नहीं खेला, ये लोग खेले ही नहीं है। ऋषभ पंत खेले हैं 3 मैच में 95 रन है, 32 का एवरेज है, और अक्षर पटेल 3 मैच में 23 का एवरेज है। अब बात करते हैं विकेट्स की। अक्षर पटेल इस ग्राउंड पे 5 मैच खेले हैं, 4 विकेट लेके गए हैं। कुलदीप यादव 21 मैच में 21 विकेट है और बाकी का कुछ खास नहीं है। खलील अहमद एक बार खेले हैं, विकेट नहीं मिला है। बात करते हैं हेड टू हेड का।
दिल्ली के प्लेयर्स हेड टू हेड की बात करते हैं तो मैकगर्क हेड टू हेड नहीं खेले अभी तक, होप नहीं खेले, कुशाग्र नहीं खेले और अभिषेक पोरेल खेले हैं, एक मैच 0 पे आउट हुए थे। ऋषभ पंत की बात करते हैं, 15 मैच में मात्र 24 का एवरेज है और अक्षर पटेल का 16 मैच में 16 का एवरेज है। अक्षर पटेल 20 मैच में मात्र 13 विकेट है हेड टू हेड में, ध्यान रखिएगा। कुलदीप यादव 3 मैच में 10 विकेट है, तभी मैंने बोला रिकॉर्ड बहुत बढ़िया है कुलदीप यादव का, ठीक है। खलील अहमद 5 मैच में 8 विकेट है, ये देख लीजिएगा, बाकी का चीजें आपके सामने है। स्क्रीनशॉट लेना होगा तो लेते जाइएगा, मैं कई बार भूल जाता हूं कि स्क्रीनशॉट लेना है तो हटना भी है, माफ कीजिएगा दोस्तों उसके लिए। अब बात करते हैं दिल्ली के प्लेयर्स स्टैट्स क्या कहता है इनिंग वाइज। फर्स्ट इनिंग में कौन अच्छा खेलता है, सेकंड इनिंग में कौन अच्छा खेलता है। मैगक की बात करते हैं, 50 का एवरेज है फर्स्ट इनिंग में, 47 का सेकंड इनिंग में। अभिषेक पोरेल फर्स्ट इनिंग में 31, सेकंड इनिंग में 17, सेकंड इनिंग में फ्लॉपी होता है वैसे ये। साई होप सेकंड इनिंग में 30 का एवरेज है और ऋषभ पंत का फर्स्ट और सेकंड दोनों लगभग बराबर है। टी स्टब्स की बात करते हैं, सेकंड इनिंग में बहुत अच्छा खेलता है, 65 का एवरेज है। आप एक काम कर सकते हैं, फर्स्ट इनिंग में सेकंड इनिंग में अगर रोटेट करना होगा तो मैगक और टी स्टब्स फर्स्ट और सेकंड इनको रोटेट कर सकते हैं आप लोग। अक्षर पटेल 24 का एवरेज है फर्स्ट इनिंग में और 61 विकेट है, सेकंड इनिंग में 20 का एवरेज है और 58 विकेट है। कुलदीप यादव फर्स्ट इनिंग में 49 विकेट, सेकंड इनिंग में 34 विकेट। मुकेश कुमार 13 और 10, सेकंड इनिंग में 10, फर्स्ट इनिंग में 13। लिजार्ड विलियम्स अभी फिलहाल खेले नहीं है। खलील अहमद की बात करते हैं, 37 विकेट फर्स्ट इनिंग में, सेकंड इनिंग में 33 विकेट और रासिक सलाम को सेकंड इनिंग में ही 6 विकेट मिले। मुझे लगता है दिल्ली आज फर्स्ट बॉल कर सकती है, दिल्ली आज फर्स्ट बॉल कर सकती है, तभी खलील अहमद को भी विकेट मिलेगा फर्स्ट इनिंग में। अब देखिए गेम्सिस के ऊपर, ये मैं आपको दिखा देता हूं। ये देखिए गेम्सिस के ऊपर आपको थोड़ा सा, ये देखिए 20 लाख रुपए का मेगा प्राइस है, ठीक है। और ये है दिल्ली कैपिटल्स, ये खोल देता हूं मैं। अब यहां पर आप लोग दोस्तों देखिए कि यहां पर देखिए 3 लाख रुपए का फर्स्ट प्राइस है, आप लोग देख रहे हैं 49 रुपए का कॉन्टेस्ट, और कितने की जनसंख्या है, मात्र 39, मात्र 39 की जनसंख्या है। एक नंबर वाले को 3 लाख, दो नंबर वाले को 50,000 रुपए, ठीक है ना, और फिर 16,000 ऐसे करके है। और आपको यहाँ पे जीतना इसलिए इजी होगा दोस्तों क्योंकि आप देख रहे हैं मात्र 39,500 लोग हैं, इससे ज्यादा की जनसंख्या नहीं है। और आप देखिए यहाँ पर प्राइस पूल जो है वो 1 लाख रुपए का है, 1 लाख रुपए का प्राइस पूल है और 39 रुपए का कॉन्टेस्ट है, मतलब 39 रुपए का एंट्री फी है और मात्र 20,000 लोग हैं यहाँ पर। इसके बाद ये 19 रुपए का देखिए 50,000 का फर्स्ट प्राइज है और यहाँ पर लोगों को देखिए मात्र 25,000 है। और एक फी मैंने जो आपको बोला वो यहाँ पर आपके सामने दिखाई दे रहा है, ठीक है। ये देखिए एंट्री फी 0, देख रहे हैं, कोई पैसा नहीं देना है दोस्तों, कोई पैसा नहीं लग रहा है। और आपको यहाँ पर दिखाई दे रहा है 25,000 रुपये, 25,000 रुपये जो आपको दिखाई दे रहा है ये यहाँ पर फर्स्ट प्राइज वाले को मिल रहा है, ठीक है। अब इसको हम लोग खोलते हैं तो देखते हैं कि क्या है। ये देखिए, फर्स्ट रैंक वाले को 25,000, 2 नंबर वाले को 8,000, 3 नंबर वाले को 3,000, इसके बाद 4 नंबर वाले को 500। तो दोस्तों क्या पता आपकी किस्मत यहाँ पर अच्छी चल जाए, इसीलिए मैं बोल रहा हूं यहाँ पर एक बार खेलकर देखिए कैसा लग रहा है। आइए थोड़ा सा टीम पर फोकस कर लेते हैं। ये देखिए, ये प्लेयर फिलहाल के लिए मैंने निकाला हुआ है, अभी ये फिलहाल के लिए है दोस्तों, ठीक है, इसमें भी चेंजेस होंगे। अब आइए मैं आपको कुछ अब इसके अलावे आपको थोड़ा सा dream11 पर भी चीजें समझा देता हूं। दोस्तों ये जो आप लोग टीम देख रहे हैं, ये टीम फिलहाल के लिए मुझे अभी के लिए मैंने ये टीम बनाया हुआ है। बाकी का फर्स्ट और सेकेंड इनिंग में देखते हुए मैं ये टीम इसलिए बनाया हूँ ये सोचकर कि जो है दिल्ली की टीम फर्स्ट बैट करती है, तो ये कंडीशन से टीम बनाया है। CVC आप लोग बाद में रोटेट कर लेना। मैंने यहाँ पे मैकगर को रखा है, कुशाग्र को रखा है, बिल्कुल ट्रम्प प्लेयर, ठीक है। P Salt, Rinku Singh, Andre Russell, Sunil Narine, Axar Patel, Kuldeep Yadav, और कुलदीप यादव को आप चाहो तो चेंज कर सकते हो, दुष्मंता चमीरा, हर्षित राणा और लिजार्ड विलियम्स। ये फिलहाल के लिए है। अभी मैं आप लोग टेलीग्राम से दोस्तों जुड़ जाओ, बहुत सारी चीज़ें हैं, बहुत सारे पॉइंट्स हैं जो मैं टेलीग्राम पे आप लोगों को शेयर करता हूँ। दिन में टीम बनाकर आप लोगों को टेलीग्राम पर शेयर करूंगा। I hope आप लोगों को बहुत सारी चीज़ें समझ में आ गई होंगी। मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।